आप सभी लोगों का हमारी Shama's gardening में बहुत बहुत स्वागत है। आज मैं कुछ ऐसे प्लांटों के बारे में आपको जानकारी दूंगी, उनकी लगाने का टाइमिंग भी बताऊंगी जो इस टाइम हम लगा लेते हैं और पूरे साल हमको फ्लावरिंग देते हैं। जैसे कि विंटर में नहीं देते हैं और जैसे कुछ कुछ विंटर में बीच बीच में देते रहते हैं फूल, और ज़्यादातर अच्छे से फरवरी से लेकर स्टार्टिंग कर देते हैं, अक्टूबर तक बहुत अच्छी फ्लावरिंग करता है और परमानेंट flowering plant है। तो सबसे पहले मैं नाम स्टार्टिंग करती हूँ Allamanda, Allamanda वाइन से। उसके फ्लावर प्लांट भी दिखाऊंगी मैं और वाइन भी दिखाऊंगी। तो देखिए ये बहुत ही खूबसूरत flowering Vine है और हमारे यहाँ ये हंड्रेड रुपीज़ की रेंज में मिलती है और ग्रोथ बहुत अच्छी होती है। flowering plant मैंने इसको वाइन को लगाया है, चालीस इंच के कंटेनर में लगा रखा है और फुल सनलाइट में, समर या विंटर हो, फुल सनलाइट में इसको रखिए, टाइम से पानी दीजिए, फर्टिलाइज़र दीजिए, फिर देखिए ग्रोथ बहुत अच्छी होने वाली है। आप मेरे देख रही हैं टेरेस पे लगा हुआ है, बहुत ही प्यारी फ्लावरिंग करता है। ये फरवरी से स्टार्टिंग इसकी फ्लावरिंग होती है और रेनी सीज़न में तो बहुत अच्छी फ्लावरिंग होती है। रेनी सीज़न का मौसम इसको बहुत ज़्यादा पसंद है, ह्यूमिडिटी बहुत पसंद है और ग्रोथ देख रही है बहुत अच्छी होती है। हम जो मिट्टी अपने गार्डन के लिए बनाते हैं वो देते हैं और दो महीने के अंदर अंदर मैं इसको खाद दे देती हूँ, जिससे ये वाइन बहुत अच्छे सर्वाइव कर जाती है। तो कुछ प्लांटों के बारे में मैं पूरी केयर बताऊँगी जो बहुत ही अच्छी flowering plant है। अब आ जाते हैं Double Chandni. Double Chandni हो या सिंगल चांदनी हो, डबल पैटर्न में आती है, सिंगल पैटर्न में भी आती है। तो मेरे पास डबल पैटर्न में भी है और इसमें पिंक कलर में भी आता है, वाइट कलर में भी आती है। तो इस तरह से flowering plant आपको ये हंड्रेड से लेके अस्सी या हंड्रेड के अबव में मिल जाएगा और कहीं कहीं रेट हाई भी हो सकते हैं, डाउन भी हो सकते हैं, हर नर्सरी का अलग अलग रेट होता है। तो इसको मैंने टेन इंच के गम, इंच के गमले में लगा रखा है और देखिए ग्रोथ भी बहुत अच्छी हो रही है और सबसे बेहतरीन मौसम मैंने आपको बताया है फरवरी के टाइम है और लेके आप अक्टूबर तक इसको बहुत अच्छे सर्वाइव करा सकते हैं अपने गार्डन में। बहुत अच्छी ह्यूमिडिटी बहुत पसंद है इसको, तो ज़रूर इसको लगाइएगा अपने गार्डन में और बहुत अच्छे से सर्वाइव करेगा। अब आ जाते हैं yellow Allamanda. तो ये देखिए प्लांट है और प्लांट में फ्लावरिंग आप देख रहे हैं खूब अच्छी फ्लावरिंग। इसमें एक वैरायटी और आती है जो छोटी है, ये पिंक वाला है, yellow मंडा है। पिंक वाला भी बहुत अच्छी फ्लावरिंग करते हैं, बहुत ही प्यारे फूल लगते हैं। और देखिए विंटर की जब धूप इस पर लगती है तो बहुत खूबसूरत। कटिंग से भी इसको लगा सकते हैं और इसको हम प्लांट भी नर्सरी से ला सकते हैं। तो प्लांट के रेंज में रेट बता दूँ, फिफ्टी रुपीज़ से हंड्रेड रुपीज़ की रेंज में ग्रोथ के हिसाब से मिल जाएगा आपको। तो इसको ज़रूर अपने घर में लगाइए और बहुत ही प्यारी प्यारी फूल लेते रहिए। और इसको लगाया देखिए मैंने ग्रो बैग्स में लगा रखे हैं, मैंने दोनों प्लांट ग्रो बैग्स में लगा रखे हैं। तो ग्रो बैग्स में आपको चाहे लगा रहे हैं या फिर ये इसको प्लांट को आप चाहे बीस इंच के कंटेनर में लगा दीजिए कि ये ग्रोथ होती बहुत अच्छी और फैलता बहुत अच्छा है। तो बहुत खूबसूरत flowering plant है और इसको ज़रूर अपने गार्डन में ऐड कीजिए कि इन प्लांटों को लगाइएंगे तो परमानेंट flowering plant है और एक बार लगा लेंगे तो हमेशा आपके गार्डन में रहेंगे। कटिंग के थ्रू भी बहुत ईजी सर्वाइव कर जाता है, कटिंग का टाइमिंग बहुत अच्छा है। आप मैं ये प्लांट दिखा रहा हूँ, इसको वाइन नहीं इसलिए नहीं कह सकते कि ज़्यादा लंबी नहीं जाती है और जैसे और कोई वाइन की तरह, ये प्लांट की तरह बुशी बुशी बनता है, बहुत ही खूबसूरत ही आपको ब्लू कलर के फूल मिलेंगे जो बहुत ही प्यारे फूल होते हैं। और कलर भी देख रहे हैं और इसकी इस लीव्स की चमक भी देखिए कितनी अच्छी आ रही है। तो मैंने आपको इसे बताया मिट्टी हम गार्डन की रिच सॉइल देने इनको देंगे और लगाने का टाइमिंग बहुत अच्छा, हंड्रेड रुपीज़ की रेंज में मिल जाएगा और बहुत ही प्यारी फ्लावरिंग करता है। कोशिश ये करूँगी मैं आपको इन प्लांटों की लिंक भी आपको प्रोवाइड कर दूँगी, डिस्क्रिप्शन बॉक्स में देख लीजिएगा। अगर आपको नहीं मिल रहा है तो आप वहाँ से इसको बाय करके आप ले सकते हैं। और लगाने का टाइमिंग मैंने आपको बता दिया है, February से लेके स्टार्टिंग है, फरवरी से लेके आप मार्च, अप्रैल, मई, जून भी लगा सकते हैं। और ये लगाने का टाइम भी बहुत अच्छा, ये मौसम बहुत अच्छा है। आप इस टाइम नए भी गार्डनर हैं तब भी इस लगाइए और फॉर सर्वाइव कर जाएगा, मौसम भी बहुत अच्छा हो रहा है। अब आ जाते हैं जैस्मीन। जैस्मीन भी आप इस टाइम नर्सरी से बाय कर सकते हैं, बेला ला, ला सकते हैं, तो बहुत अच्छी flowering plant हैं। तो जैस्मीन की कई वैरायटी होती हैं जो आप लगा सकते हैं अपने घर में, तो इनको ज़रूर लगाइएगा। और बहुत ही प्यारी खुशबू तो इसमें ज़्यादा नहीं दिख रही, हल्की सी है, पर बेला लगा लीजिए, बेला भी बहुत अच्छी flowering plant है और खूबसूरत लगता है। तो इसकी मैं प्राइस बता दूँ, फिफ्टी रुपीज़ से स्टार्टिंग होती है, तो फिफ्टी रुपीज़ की रेंज में मिल जाएगा आपको बहुत ही आसानी से। अब आ जाते हैं बहुत ही खूबसूरत flowering plant जो बहुत ही अच्छे सकता है, आप उसको हर सीज़न में लगा सकते हैं, परमानेंट मानिए आप मैरीगोल्ड, मैरीगोल्ड के बारे में बात कर रही हूँ, तो खूबसूरत फूल भी देते हैं और अच्छे से गार्डन को भी आपको सजाते हैं, तो जिससे आपका गार्डन भी इस टाइम हमारे यहाँ भी बहुत अच्छी क्वान्टिटी में ये लगे हुए हैं। कई वैरायटी आती है इसकी, आप इस सीड के थ्रू, कटिंग के थ्रू ईजिली लगा सकते हैं। और इनको जैसे सीज़न चेंज होता है उस हिसाब से इनकी सीडिंग कर दी जाती है। जैसे कि अब जनवरी आ रहा है तो जनवरी, जनवरी आया तो उसका सीडिंग हो गया, फरवरी आया तो फरवरी में गया, तो विंटर की स्टार्टिंग अलग होती है और समर की अलग होती है। चलिए अब मैं आपको वो बहुत ही प्यारी flowering plant बता रही हूँ जो परमानेंट flowering plant है और हमेशा अब मैंने आपको बताया पूरे विंटर या रेनी सीज़न या समर हमेशा उसमें फ्लावरिंग होती है और बहुत ही हार्डिंग फ्लावरिंग होती है। इसके फूल इतने अच्छे होते हैं जो महीने महीने दो दो महीने तक रहते हैं और फूल में ही प्लांट जनरेट हो जाता है एक। तो चलिए Euphorbia मिली, ये भी बहुत ही इसकी single pattern, double pattern, double colour, बहुत ही प्यारे प्यारे इसके कलर आते हैं। और इस टाइम भी फ्लावरिंग स्टार्टिंग हो गई, देख रहे हैं छोटे छोटे फूल स्टार्टिंग हो गए और बहुत ही प्यारे लगते हैं। तो इनको भी आप अपने गार्डन में ऐड कीजिएगा, बहुत प्यारा flowering plant है। आप देखिए कुछ मेरे अभी तो इसमें आया नहीं है मधुमालती में फूल, और मधुमालती सर्वाइव कर रही है, मधुमालती भी आप लगा सकते हैं जो बहुत अच्छी flowering plant है। आप चलिए एक और नए flowering plant के बारे में बात कर लेते हैं जो बहुत ही खूबसूरत flowering plant है। और कई बार आप लोगों ने पूछा भी है मुझसे कि इसको हम कैसे कैसे, मैंने देखिए वीडियो में पूरी जानकारी दे रखी थी।
अब Black आइस के सूजन के नाम से इसको जाना जाता है। इसके सीड्स ग्रो किए जाते हैं। फरवरी में आप ग्रो कर लीजिए, March में ग्रो कर लीजिए और ये कटिंग के थ्रू भी ईजिली लग जाता है। अब अगर प्लांट खरीदने जाएँगे तो बहुत आपको महँगा पड़ेगा। सीड इतने महँगे नहीं पड़ेंगे जितना प्लांट आपको। मैं सीड लेके आएँगे तो काफ़ी प्लांट आपको तैयार हो जाएँगे। अगर कट इसको लेने जाएँगे, मैंने हाँ ये टू हंड्रेड की रेंज में हमारे यहाँ मिला। अब इस प्लांट के बारे में भी बात करती हूँ, वो भी एक flowering plant है और वाइन है, बहुत अच्छी flowering Vine है। ये भी हमारे यहाँ टू हंड्रेड की रुपीज़ की रेंज में मिल जाता है और कटिंग के थ्रू बहुत ही ईजी लग जाता है। तो इसको भी आप अपने गार्डन में कुछ वाइन भी ऐड करिए तो बहुत ही खूबसूरत आपका गार्डन लगने वाला है। और समर की भी वाइनें बहुत अच्छी अच्छी होती हैं। अब आ जाते हैं बहुत ही परमानेंट flowering plant के बारे में, कनेर। कनेर को भी आप yellow कनेर, पिंक कनेर, कोई भी कनेर आप लगा लीजिए स्टेम, और बहुत अच्छे सर्वाइव करेगा। कनेर विन समर में बहुत अच्छी फ्लावरिंग करने वाला होता है, जो बहुत ही प्यारे प्यारे फूल मिलने वाले हैं। तो इसको भी ऐड कीजिए अपने गार्डन में, बहुत ईजी सर्वाइव होने वाला है। कटिंग के थ्रू लग जाता है। आप इसकी कटिंग पानी में डाल दीजिए तब भी जर्मिनेट हो जाता है, उसमें भी रूट्स निकल आती हैं। ऐसे भी कटिंग लगा लीजिए, थोड़ी सी हार्ड कटिंग ले लीजिए और देखिए कितने अच्छे से फ्लावरिंग करना है। अगर आपके यहाँ प्लांट लगा तो इसकी कटिंग कर दीजिए और फिर देखिए ग्रोथ कितनी अच्छी और कितने प्यारे फूल मिलने वाले हैं। चलिए एक और प्लांट के बारे में आपको बताती हूँ जो बहुत अच्छे सर्वाइव कर जाता है और बहुत अच्छे आते हैं, बोगनविलिया। बोगनविलिया भी flowering plant है और पूरे सीज़न आपको फूल देता रहता है, रुक रुक के फूल देता है, पूरे साल फूल देता है। और देखिए कितनी अच्छी फ्लावरिंग हो रही है। तो इसको भी आप कटिंग के थ्रू और या प्लांट लेके आएंगे तो प्लांट हमारे यहाँ ये नर्सरी में फिफ्टी रुपीज़ से लेके टू हंड्रेड रुपीज़ की रेंज में, फिर फाइव हंड्रेड की रुपीज़ के रेंज ग्रोथ के हिसाब से होता है प्लांट मिलेगा। और कलर की वैरायटी आपको जिस तरह की चाहिए वो सारी कलर इसमें मिलने लगे हैं और बहुत ही प्यारा है। मैंने इसको देखिए दस इंच के पॉट में लगा रखा है, काफ़ी सालों से इसमें लगा हुआ है और बहुत अच्छे से सर्वाइव भी कर रहा है। बहुत प्यारी फ्लावरिंग, मेरे पास yellow कलर भी है, तो देखिए कितना प्यारा लग रहा है। yellow कलर बहुत ही खूबसूरत होता है और बहुत ही अच्छे से सर्वाइव हो रहा है। तो कई कलर हैं, अभी कई कलरों में फूल नहीं आए हैं। अब देखिए मैं फूलों के बारे में बात करती हूँ। फूल अगर आपके गार्डन में ना हो तो फिर गार्डन हमारा बहुत उदास सा होता है और अच्छा नहीं लगता है। अगर फूल होते हैं तो हम सबको बहुत अच्छा लगता है और बहुत ही प्यारा हमारा गार्डन लगता है। तो फूलों को ज़रूर ऐड कीजिए अपने गार्डन में। अब मैं आपको ऐसा प्लांट दिखा रही हूँ जो विंटर में, समर में वो भी अच्छे सर्वाइव कर जाता है और बहुत ही अच्छी फ्लावरिंग करने वाला। देखिए मैंने इसके प्लांट आपको लगाने बताया, मैं इसको पूरा नेक्स्ट वीडियोस पे आने वाला है, आप इसको चेक कीजिएगा। ऐसा प्लांट है ये, हमेशा आपके गार्डन में रहेगा। एक बार आपके गार्डन में लगा लेंगे तो सालों साल आपके गार्डन में रहता है, हमेशा फ्लावरिंग करने वाला प्लांट है, बहुत ही। और समर जैसे स्टार्टिंग होती है तो फूलों की इसमें बाहर आ जाती है, बहुत ही प्यारी फ्लावरिंग। कलर की वैरायटी तो आपको बहुत सारी मिलने वाली है, डबल पैटर्न, सिंगल पैटर्न, आप जैसे चाहें वैसे इसको लगा लीजिए। और बहुत ही प्यारी फ्लावरिंग करने वाला है, ज़बरदस्त कलियाँ आती हैं और बहुत ही खूबसूरत लगने वाला है। तो इसको हम सीड के थ्रू, कटिंग के थ्रू और प्लांट नर्सरी से बाय भी कर सकते हैं। इसकी पौध भी हम ला के लगा सकते हैं, अभी भी लगा सकते हैं। अभी भी इसका पूरा सीज़न पड़ा है, अभी पूरा सीज़न ये फूल देगा। समर स्टार्टिंग हुई है, अभी तो कलियाँ स्टार्ट हुई हैं मेरे यहाँ और मैं इसको रिपोर्ट करने मैंने पॉट में भी लगा रखे हैं, जो मैंने अब इसी साल लेके आई हूँ। ये प्लांट मेरे अगले साल का है, मैंने लगाया। अब मैक्सिकन पिटोनिया की बात कर लेते हैं। मैक्सिकन पिटोनिया अगर आपके प्लांट गए आ गया गार्डन में तो समझ लीजिए जाएगा नहीं। एक प्लांट से कई प्लांट आपके गार्डन में हो जाएंगे। मेरे पूरे गार्डन में इसके सीड्स से उड़ जुड़ के गिर जाते हैं तो अपने आप जर्मिनेट हो जाते हैं और बहुत सारे प्लांट ये कटिंग के थ्रू भी लग जाता है। अब इसको तो सभी लोग जानते हैं, बहुत अच्छी फ्लावरिंग करता है, तो इसको भी आप अपने गार्डन में ऐड कीजिए और बहुत ही प्यारी फ्लावरिंग मिलने वाली है, खूबसूरत आपका गार्डन लगेगा। तो ऐसे flowering plant अपने घर में ऐड कीजिए जिससे आपका गार्डन भी अच्छा लगे और आपका टेरेस भी अच्छा लगेगा। जब बालकनी में भी लगाइए और मैंने सारे प्लांट ज़्यादातर मेरे टेरेस पे हैं, जब वो पहले ज़मीनों में लगते थे, अब हमारे यहाँ टेरेस पे लग जाते हैं, अच्छे से सर्वाइव हो जाते हैं, हमारी टेरेस भी सूनी नहीं रहती है, बहुत ही खूबसूरत रहता है। अब आ जाते हैं टिकोमा। टिकोमा की वाइन प्लांट इतना बहुत अच्छी फ्लावरिंग करने वाला प्लांट है। आप इसको भी ईजिली लगाइए, बहुत ही प्यारी फूल मिलने वाले हैं। पूरी साल में हमेशा रुक रुक के फूल देता रहता है और बहुत अच्छे फूल होते हैं। तो मैं इसकी कटिंग भी लगा सकते हैं और इसकी हम कटिंग के थ्रू ये बहुत ईजी सर्वाइव हो जाता है। और इसको हम नर्सरी से अगर बाय करके आएंगे तो हंड्रेड रुपीज़ की रेंज से स्टार्टिंग हो जाएगी। अगर ग्रोथ बहुत अच्छी है तो हन टू हंड्रेड की रुपीज़ की रेंज में चला जाता है। और अगर ग्राउंड में भी लगाना चाहते हैं, मैंने जितने प्लांट आपको बताए हैं वो सारे ग्राउंड में भी लग सकते हैं। आप ग्राउंड में भी लगाइए, कोई प्रॉब्लम नहीं है, बहुत अच्छे सर्वाइव करेंगे, ग्राउंड मिल जाएगा। हम पॉट में भी लगाते हैं तो मैंने देखिए इसको बोरी में लगाया हुआ है, तो उसको स्पेस अच्छी चाहिए होती है, तो अच्छी फ्लावरिंग के लिए मैंने इसको पॉट में भी लगा सकते हैं। चालीस इंच का पॉट ले लीजिए या टेन इंच का पॉट शुरुआत में ले लीजिए। आप नया प्लांट लगा रहे हैं तो देखिए इसकी ग्रोथ भी बहुत अच्छी हो रही है। जैसे ही आप कटिंग करते रहेंगे फिर महीने में एक बहुत अच्छी ग्रोथ हो जाती है, बहुत अच्छे सर्वाइव कर जाता है। चलिए मैंने आपको सारे प्लांट बता दिए जो हमें अभी फरवरी के टाइम लगा लेनी चाहिए, जिससे हमारा गार्डन पूरी साल बहुत अच्छे से फूलों से सजेगा। अगर इसके अकॉर्डिंग कोई भी जानकारी चाहते हैं तो मेरी वीडियो पे कमेंट्स कीजिए। वीडियो पसंद आए तो लाइक कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए और बेल बटन दबाना जरूर याद रखिए, जिससे मेरी वीडियो की नोटिफिकेशन आपको मिल सके। Thank for watching.